Hi friends, welcome to my channel home science. Friends, आज मैं आपके लिए एक कलर का बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेकर के आई हूँ। इस पैटर्न को आप किसी प्रोजेक्ट में बना सकती हैं। Gents के स्वेटर में, लेडीज़ के स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में, कोटी, कार्डियन, जैकेट, कैप, किसी प्रोजेक्ट में ये डिज़ाइन है, बहुत ही प्यारा सा दिखेगा। और हमारा डिज़ाइन है टोटल चार सिलाई में ही बनकर के कंप्लीट हो जाता है। और इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें चाहिए थ्री के मल्टीपल फंदे। हमने यहाँ पर देखिए पंद्रह फंदे लिए हैं। तो देखिए हमारे पैटर्न की जो पहली सिलाई है वो इस तरह से होगी। साइड वाला फंदा हम यहाँ पर बिना बुने उतारेंगे, धागे को आगे लेकर के आएंगे और एक फंदा इस तरह से बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। और उसके बाद में देखिए दो फंदे हैं, इनको इस तरह से हम दोनों फंदों का एक फंदा बनाएंगे। फिर इसके बाद में पीछे की तरफ से सिलाई को डालेंगे और उसके बाद में ये दूसरा फंदा भी यहाँ पर हम बना लेंगे। फिर से धागे को आगे लेकर के आएंगे और एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। दोनों फंदों को एक साथ इस तरह से लेंगे, सामने की तरफ से सिलाई को डालेंगे और एक फंदा बनाएंगे। फिर इसके बाद में पीछे की तरफ से सिलाई को डालेंगे, यहाँ पर भी हम एक फंदा बना लेंगे। धागा आगे, फंदे को बिना बुने उतार लेना है। इन्हीं तीन फंदों को आपको रिपीट करते हुए जाना है पहली सिलाई में। पहली सिलाई हमारी बन करके कंप्लीट हो जाती है यहाँ पर। दूसरी सिलाई पर साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे और जो बाकी के फंदे हैं इनको हम उल्टा बुन लेंगे। तीसरी सिलाई पर आते हैं, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा और ये वाला फंदा, इन दोनों फंदों को हम देखिए इस तरह से एक साथ लेंगे सामने की तरफ से और एक फंदा बनाएंगे। फिर से सिलाई को पीछे की तरफ से डालेंगे और एक और फंदा बना लेंगे। अब देखिए ये वाला जो फंदा है इसको हम धागा आगे लेकर के आएंगे और इसको हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए ये वाला जो फंदा दिख रहा है ये और ये, इन दोनों को एक साथ लेंगे दोनों फंदों का एक फंदा बनाएँगे, फिर पीछे की तरफ़ से सिलाई को डालेंगे। देखिए इस फंदे को हमें बिना बुने उतारना है। और इन दोनों फंदों को इस तरह से बुनना है। फंदे को उतारा। बहुत ही आसान और सुंदर डिज़ाइन है Gents sweater के लिए। अब देखिए यहाँ पर ये एक फंदा रह गया है, इसको भी हम सीधा बुन लेंगे। तीन सिलाइयाँ बनकर के कंप्लीट हो जाती हैं यहाँ पर। चौथी सिलाई पर सारे फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे, साइड वाला फंदा उतार करके। देखिए हमारी चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब देखिए साइड वाला फंदा हम यहाँ पर बिना बुने उतारेंगे और इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे क्योंकि ये डिज़ाइन हमारा तिरछा चलता है। अब देखिए धागे को आगे लेकर के आएँगे और इस फंदे को बिना बुने उतार लेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे। अब ये फंदा और ये फंदा, देखिए इन दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे, एक लूप बनाएँगे, फिर दूसरा फंदा भी हम पीछे की तरफ़ से ले लेंगे। अब देखिए ये वाला फंदा जो है इसको हम बिना बुने उतारेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे और इन एक साथ बना लेंगे। धागा आगे इस फंदे को बिना बुने उतारना है और इन दोनों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे। दो का एक किया, फिर दूसरा फंदा पीछे की तरफ़ से लेंगे। अब देखिए जिस तरह से हमारा ये डिज़ाइन इधर को चलता जाएगा उसी तरह से यहाँ पर दोबारा शुरू होता जाएगा। छठी सिलाई, सारे फंदों को उल्टी तरफ़ से उल्टा बुनेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है।
बनने के बाद में डिज़ाइन कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से देखिए दिख रहा है, बहुत ही प्यारा सा है। तो फ्रेंड्स, मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।